Hello friends, आज हम LG washing machine की कुछ छोटी छोटी जानकारी को हम आपके बीच में लाए हैं दोस्तों। जैसे कि आप देख रहे हैं ये LG का washing machine है दोस्तों, और नॉर्मली हर घर में washing machine होता है और हर घर में चूहा होता है दोस्तों। तो छोटा मोटा चीज़ को हम स्वयं घर में repair कर सकते हैं। जिस प्रकार से आप देख रहे हैं दोस्तों, वायर को चूहा ने काटा है और इस जगह से घुसकर चूहे ने इसे घुसकर और पूरी वायर को काट दिया दोस्तों। तो आप लोग भी घर में एक छोटी सी स्क्रू ड्राइवर की सहायता से आप ये सारी चीज़ को repair कर सकते हैं। और कुछ छोटे छोटे मुख्य जानकारी इस वीडियो के माध्यम से मैं आप लोग को देने जा रहा हूँ। जैसे कि आप देख रहे हैं ये एक कॉक है दोस्तों, यहीं से पानी का सील होता है जो हम washing machine में जो वॉशिंग पाउडर डाल के हम जब धोते हैं दोस्तों, तो इस जगह में अगर कहीं कचरा आ जाए या कोई भी चीज़ गंदगी आ जाती है दोस्तों, तो यहाँ से पानी बार बार गिरता रहता है। इस कारण से इसको आप पीछे के पैनल को स्क्रू को खोलने के बाद दोस्तों इसको अच्छे से खोल लीजिएगा और खोलने के बाद इसको देखिएगा इसके अंदर कहीं गंदगी कचरा तो नहीं है दोस्तों। और उसको गंदगी को साफ़ करने के बाद फिर दोस्तों पुनः आप लगा दीजिए, या तो नए मार्केट से मिलता है और बड़ा इजी मिलता है, आसानी से मिल जाता है, उसको आप लगा सकते हैं दोस्तों। देख रहे हैं आपको इस प्रकार से मैं आप लोग को दिखा रहा हूँ, इस प्रकार से गंदगी आती है जो बार बार पानी गिर रहा है दोस्तों, तो इसका समस्या यहीं से आती है दोस्तों। अब छोटी सी जानकारी आगे मैं आपको और बताने जा रहा हूँ। जैसे कि आप ये देख रहे हैं दोस्तों, ये washing machine का जो ड्रायर साइड का है ये ब्रेक वायर है दोस्तों। इसी से अगर उठता है और देखिए जब इसको निकालना है तो उसको ऊपर का ढक्कन को खोलना पड़ेगा और उसको नीचे से आप ऐसा करिए और खोलने के बाद फिर दोस्तों इसको पैनल के ऊपर खोलने के लिए इसको आपको खोलना पड़ेगा दोस्तों। और मैं बेल्ट के बारे में आपको दिखा रहा हूँ, ये we belt है दोस्तों। अगर कहीं we belt बार बार उतरता है तो पुली के कारण होता है या आपका we belt ख़राब हो जाता है, तो इस प्रकार से we belt को आप चेक करिएगा, ना ज़्यादा टाइट होना चाहिए और ना ही ज़्यादा नरम होना चाहिए, ताकि अब ये वायर जैसा काट दिया है दोस्तों, तो इस वायर को अपन जोड़ेंगे तो सिर्फ एक टेप की सहायता से अपन जोड़ सकते हैं दोस्तों। कलर टू कलर होता है, कलर टू कलर आप लगा के जोड़ दीजिएगा। पर आपको जब तक ये पैनल खोलने नहीं आएगा ऊपर का, तब तक आप ऊपर का स्क्रू तो खोल लेंगे दोस्तों, पर इसको पैनल को खोलने के लॉक लगा रहता है और आप नए हैं तो आपसे लॉक टूट जाएगा। तो ये चीज़ मैं आपको दिखा रहा हूँ, ये बहुत कम लोग जानकारी ऐसी देते हैं दोस्तों। तो इसको यहाँ से आप प्रेस करिए और ये स्लाइड हो जाएगा। देखिए ऐसे इस प्रकार से ठोकेंगे ये बाहर निकल गया और ये आराम से उठ जाएगा। अगर आप ऐसे खींचेंगे तो पूरी लॉक टूट जाएगी दोस्तों। तो ये छोटी सी जानकारी पर महत्वपूर्ण जानकारी, इस छोटी सी जानकारी के साथ हम आपके बीच में हरदम आता रहता हूँ दोस्तों। और इस प्रकार से ये जो बड़ा वाला दिख रहा है दोस्तों, वो वॉश टाइमर है दोस्तों। जैसे कि आप इसको मैं दिखा रहा हूँ दोस्तों, यहाँ पर चूहा घुसने के बाद इसको भी काट दिया है। और एक्चुअल में दोस्तों ये है स्विच है दोस्तों, ये ड्रायर मोटर का ये स्विच है, सप्लाई यहीं से आता है और यहीं से जब क्लोज होता है तो डोर क्लोज होता है तो उसमें सप्लाई जाता है और सप्लाई जाने के बाद मोटर ऑन हो जाता है। और ये स्प्रिंग है दोस्तों, स्प्रिंग भी कई बार सड़ जाता है, निकल जाता है दोस्तों, तो इस कारण से वो ढक्कन ऊपर स्टैंड नहीं होता है। देखिए इसको बंद किए तो ये स्टैंड रहेगा। और देखिए ये देखिए जैसे अपन क्लोज करेंगे डोर को तो ये जो स्विच है इसको सप्लाई दे देगा मोटर को और मोटर हमारा स्टार्ट हो जाएगा दोस्तों। और जैसे हम उठाएंगे तो तुरंत उसमें ब्रेक लग जाएगा। तो ये सब चीज़ को आप देख लेंगे, कभी भी ये समस्या नॉर्मल आती है। और इसको जब चूहे ने काट दिया दोस्तों तो इस चूहे का जहाँ जहाँ से वायर काटा है इसको हम बाहर निकाल लेंगे और बाहर निकालने के बाद हम इसको अच्छे से सोल्डरिंग कर लेंगे दोस्तों। अगर आपके सोल्डर मशीन है तो कर लीजिए, अगर नहीं है तो आप नॉर्मली वायर को जोड़ लीजिए दोस्तों। और बाकी जैसे ये स्विचेस दिख रहे हैं दोस्तों, और वॉश टाइमर है, स्पिन टाइमर है और ड्रेन सेलेक्टर है और स्पिन टाइमर का है दोस्तों। वॉश सेलेक्टर क्या है, नॉर्मल, जेंटल और स्ट्रॉन्ग है। तो दोस्तों इसमें होता क्या है, नॉर्मल में नॉर्मल कपड़े धोएंगे और स्ट्रॉन्ग में स्ट्रॉन्ग का कपड़े जीन्स वाले धो सकते हैं, और जेंटल में नॉर्मल जो सिंथेटिक कपड़े होते हैं, जैसे कि और भी जो कपड़े नॉर्मल होते हैं उसको धोने के लिए धोते हैं। ये जो दोस्तों जो है वॉश टाइमर है और उसके सामने जो ब्लैक लगा हुआ है वो बजर है, और ये स्पिन टाइमर और ये सेलेक्टर है। स्पिन का सेलेक्ट करने के लिए ये एक प्रकार स्विच टाइप का रहता है, ये भी मतलब नॉर्मली है, इसको आप आराम से लगा सकते हैं। मार्केट में ये सब चीज़ बड़े आसानी से आपको मिल जाएगा दोस्तों। और ये सब जानकारी छोटी इसलिए मैं दे रहा हूँ। और ये भी टूट जाता है एक समय में, रस्सी भी टूट जाता है, चूहा काट लेता है, तो मार्केट में आराम से मिल जाता है, या तो कोई भी रस्सी लगा के आप एडजस्ट कर सकते हैं। अगर आपके पास सिर्फ और सिर्फ स्क्रू ड्राइवर की सहायता से सब चीज़ की मदद से आप कार्य कर सकते हैं। तो दोस्तों ये इस प्रकार से हमने स्विच में से सोल्डरिंग अच्छे से कर दिया और ये स्विच अपना बराबर काम करेगा दोस्तों। और इसके बाद फिर हम इसको पुनः फिर से लगाएंगे। और एक चीज़ को मैं आपको हरदम दिखाने की कोशिश करता हूँ, अगर आपको कभी भी इसको कार्य करना है तो आप इसको बड़े आसानी से कार्य कर सकते हैं। और समय समय में आप अपने washing machine का सर्विसिंग भी कर सकते हैं। और सर्विसिंग कैसे करना है इसके पीछे भी मैंने वीडियो बनाई है दोस्तों। तो ये जो है दोस्तों वॉश का और स्पिन का पानी का सेलेक्टर है दोस्तों, जो ऊपर में रहता है। अगर हमको स्पिन करना है तो स्पिन साइड सेलेक्ट कर देंगे तो हमारा स्पिन साइड जाएगा और वॉश करेंगे तो वॉश साइड जाएगा। ये अपना टाइमर है, दो टाइमर रहते हैं, एक स्पिन का रहता है और एक हमारा रहता है वॉश का टाइमर। वॉश वाला बड़ा रहता है दोस्तों और कलर टू कलर है। देखिए हमने पूरे अच्छे से कर लिए। स्प्रिंग हमारा जंक नहीं लगना चाहिए, अगर जंक लग रहा है, टूट रहा है तो मार्केट में आराम से मिल जाता है। ये देखिए इस प्रकार से इसको ओपन करेंगे तो हमारा डोर है होल्ड होना चाहिए। अगर होल्ड नहीं हो रहा तो स्प्रिंग ख़राब होने के कारण होता है, या तो फिर वो टूट जाता है तो होता है दोस्तों। तो इस स्प्रिंग में भी अपन नॉर्मली ग्रीस लगा लीजिए। और इस प्रकार से देखिए रस्सी भी हमारा अच्छे से लगना ही का तभी ये कार्य करेगा। और ये सब हम अच्छे से लगा चुके हैं इसमें, और लगाने के बाद हमारा पूरा हमने वायर को भी अच्छे से लगा दिए। अब इसको कैसे लगाना है वैसी प्रकार से वापस पुनः हम लगाएंगे। इसको ऊपर से पकड़ेंगे और उसको उसी जगह पे बैठाएंगे और फिर से प्रेस कर देंगे और ये आराम से लग जाएगा दोस्तों। तो ये छोटी सी जानकारी मैं इसलिए दे रहा हूँ क्योंकि हर घरों में washing machine होता है और नॉर्मली टेक्नीशियन लोग समय पे विजिट नहीं कर पाते, इस कारण से समस्या आती है। तो अपन खुद घर में ये सब कार्य कर सकते हैं। देखिए इस प्रकार से प्रेस कर दीजिए और ऊपर के जो दो स्क्रू हैं आप लगा दीजिए। और हमारा ये छोटा सा फॉल्ट था, इसको हमने बराबर आपको दिखाने के लिए हमने सब चीज़ कार्य को कर लिया है दोस्तों। ये मेरी जानकारी थी और मैं चाहता हूँ कि ये सब जानकारी आप लोग के बीच में रहा और अधिक से अधिक मेरे चैनल को शेयर कीजिए, लाइक कीजिए और सब्सक्राइब कीजिए दोस्तों, ताकि अच्छी अच्छी चीज़ों आप लोग के बीच में और छोटी और बारीकी जानकारी मैं देने की कोशिश में हरदम लगा रहता हूँ दोस्तों। इस प्रकार से हमने इसको अच्छे से बनाया और बराबर रन कर रहा है। पल्सेटर हरदम राइट एंड लेफ्ट घूमना चाहिए दोस्तों। ये नॉर्मल में आप जेंटल में रखिए, स्ट्रॉन्ग में रखिए, इसके बारे में मैंने बताया, छोटी सी जानकारी थी। और अच्छे से इसको साफ करके हम कस्टमर को हम हैंड ओवर कर देंगे दोस्तों। तो ये आप कभी भी आपके घर में इस प्रकार की समस्या आती है तो सबसे पहले पीछे का पैनल खोलने के बाद एक स्क्रू सहायता से आप पहले पूरा वेरिफिकेशन कर लीजिए, कहीं वायर चूहा ने काटा तो नहीं है दोस्तों। अगर चूहा वायर काटता है तो छोटा सा प्रॉब्लम रहता है, ये बन जाता है दोस्तों। और इसको ऊपर का पैनल कैसे खोलना है उसके बारे में भी मैंने पूरी आपको जानकारी दे दी है दोस्तों। और हमारा अब स्पिन मोटर भी अच्छे से कार्य करना है। जैसे हम ढक्कन को ओपन करेंगे वो तुरंत ब्रेक लग जाएगा दोस्तों। देखिए तुरंत ब्रेक लग गया, फिर से ऑफ करेंगे, फिर सप्लाई मोटर को जाएगा और ये ऑन हो गया। अब पीछे जिस प्रकार से चूहा काटा था उस जगह को हमने अच्छे से वहाँ पर मेटल लगा के हमने इसको लगा के टाइट कर दिया दोस्तों। ये जानकारी के साथ दोस्तों अब हम यहीं पर ही अपना वीडियो को यहीं समाप्त करते हैं। नेक्स्ट वीडियो में बहुत जल्द मैं आने वाला हूं और अच्छी जानकारी के साथ हम फिर से मिलेंगे दोस्तों। एक बार फिर से मैं आप लोग से आग्रह करता हूँ मेरे चैनल को लाइक और सब्सक्राइब जरूर कीजिए दोस्तों। और बस वीडियो यहीं समाप्त होता है दोस्तों। Thank you watching for this video.